नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सबकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी चल रही होगी। स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। आज की इस क्लास में दोस्तों हम लोग डिस्कस करेंगे इंग्लिश के Topic Wise Marks Distribution. ये बहुत हेल्प करेंगे आपको इंग्लिश प्रिपेयर करने में और इंग्लिश जो आपका सब्जेक्ट है, जो सेक्शन है, उसमें एक अच्छा स्कोर करने में। और उसके साथ साथ हम यहाँ पर यह भी देखेंगे क्या क्या हमारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। देखिए, जहाँ तक Topic Wise Marks Distribution की बात है, मैं ऑलरेडी आपको हर सब्जेक्ट का Topic Wise Marks Distribution provide करा चुका हूँ। फिजिक्स का भी आपको प्रोवाइड करा दिया गया है, मैथ्स का भी आपको प्रोवाइड करा दिया गया है, क्वांट्स का भी आपको प्रोवाइड करा दिया गया है, जीके का भी प्रोवाइड करा दिया है, रीजनिंग का भी प्रोवाइड करा दिया है। तो अब हमारा सिर्फ बचा हुआ था इंग्लिश वाला सेक्शन, और बहुत सारे स्टूडेंट का डिमांड आ रहा था कि इंग्लिश का भी आप हमें प्रोवाइड कराइए। तो आज की इस क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे इंग्लिश के Topic Wise Marks Distribution। आपका 2022 के मैंने तीन पेपर कलेक्ट किए हैं, शिफ्ट वन, टू एंड थ्री के, और 2023 के दो पेपर कलेक्ट किए हैं, शिफ्ट वन और शिफ्ट टू के, जो आपके पेपर हुए थे। सो बेसिकली हम लोग टोटल पांच पेपर्स यहाँ पर देखेंगे, उन पांचों पेपर का हम लोग एनालिसिस करेंगे और पता लगाएंगे कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। ये जो सारे सब्जेक्ट्स हैं इनका ऑलरेडी प्रोवाइड करा चुके हैं, आप ऊपर आई बटन पर क्लिक करके प्लेलिस्ट देख सकते हैं। बाकी कोई भी अपडेट चाहिए तो आप हमारा Telegram Channel ज्वाइन कर सकते हैं, यहाँ पर सारा अपडेट मिलता रहेगा। आगे बढ़ने से पहले एग्जामिनेशन पैटर्न मैं एक बार आपको फिर से बता देता हूँ। इंग्लिश आपकी 20 नंबर की आती है, अच्छा खासा वेटेज रखता है, 20 क्वेश्चन 20 मार्क्स। और ऐसा नहीं है कि बहुत डिफिकल्ट आती है, आप देखेंगे तो कैंडिडेट्स ने इसमें 18 से 19 तक स्कोर किया है इंग्लिश में, 18 से 19 नंबर तक स्कोर किया है। बस बेसिकली क्या है, हमें पता होना चाहिए कहाँ से पूछते हैं। जैसे कि अगर हम मोटी-मोटी बात करें तो आप देखिए रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन कभी नहीं पूछा जाता है, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन कभी नहीं पूछा जाता है, क्योंकि इतना टाइम नहीं रहता है कि आप इतनी जल्दी पढ़ के आंसर कर पाएँ। जल्दी जल्दी आपको करना होता है। 120 क्वेश्चन 120 मिनट में आपको सॉल्व करने होते हैं, एक क्वेश्चन के लिए एक मिनट मिलता है। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन यहाँ पर नहीं आता, बाकी जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो सब कुछ आता है यहाँ पर। तो टोटल अगर हम देखें, रीजनिंग एप्टीट्यूड 15, क्वांट्स 15, जनरल अवेयरनेस 10, इंग्लिश आपका 20, फिजिक्स 30 और मैथ्स 30। 120 क्वेश्चन 120 नंबर का 2 घंटे में सॉल्व करना होता है। आगे बढ़ने से पहले हम आपको बता देते हैं हमारे बैचेस अवेलेबल हैं, आप हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं Prashant Chaturvedi डॉट कॉम, या फिर इन नंबर पर कॉल करके आप इंक्वायरी ले सकते हैं। और साथ-साथ हमारे बैच आप ऐप के थ्रू भी एक्सेस कर सकते हैं और वेबसाइट के थ्रू भी। इंग्लिश मीडियम के लिए इंग्लिश में बैच अवेलेबल है, हिंदी मीडियम के लिए बाइलिंगुअल में। कंटेंट हमारा इंग्लिश में ही रहता है, कंटेंट हमारा इंग्लिश में ही रहता है, सिर्फ एक्सप्लेनेशन चेंज हो जाता है, एक तरफ, एक तरफ इंग्लिश हो जाता है और एक तरफ बाइलिंगुअल हो जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले अब हम जान लेते हैं कि क्या-क्या हमारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। ये आपके सामने स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर 2022 और 2023 का शिफ्ट 1 और ये आपका शिफ्ट 2 है।
टोटल पाँच पेपर का एनालिसिस किया है। 2022 का शिफ्ट वन अगर आप देखेंगे, आर्टिकल के यहाँ पर तीन क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। 2022 शिफ्ट टू में आर्टिकल के दो क्वेश्चन पूछे गए हैं। 2023 शिफ्ट वन में आर्टिकल के तीन क्वेश्चन पूछे गए हैं। 2023 आर्टिकल के दो क्वेश्चन पूछे गए हैं शिफ्ट टू में, ठीक है। तो एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, आर्टिकल मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आर्टिकल देखिए, पार्ट्स ऑफ स्पीच के जितने भी टाइप्स हैं, ये अगर आपने अच्छे से पढ़ लिया, इनके सारे रूल्स, क्या क्या रूल्स कब कब एप्लीकेबल होते हैं, कब कहाँ पर कौन सा रूल लगता है, तो पार्ट ऑफ स्पीच अगर आपने अच्छे से पढ़ लिया, इसके जितने भी टाइप होते हैं, article, preposition, conjunction, adverb, proverb, ये जितनी भी चीज़ें हैं, ये अगर आपने ढंग से पढ़ लिया पार्ट ऑफ स्पीच, और इसके साथ साथ आपने टेंस पढ़ लिया, पार्ट ऑफ स्पीच, टेंस, और उसके साथ साथ कुछ स्पेसिफिक टॉपिक हैं जिनका पीडीएफ हमारे Telegram Channel पे दे दिया गया है, ऑलरेडी अवेलेबल है, आप जा करके वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। कौन कौन से हैं, जैसे synonyms, antonyms, idioms, phrases, idioms, phrases, one word substitution, इसके पीडीएफ आप देख सकते हैं हमारे Telegram Channel पर अवेलेबल हैं, और इन टॉपिक से हर बार क्वेश्चन पूछा गया है, तो आपको ये टॉपिक्स स्किप नहीं करने। पीडीएफ आपको दे दिया है, उसमें पुराने एसएससी के पाँच साल दस साल का पूरा कलेक्शन है, आप उनको ज़रूर पढ़ के जाइएगा, बहुत सारे क्वेश्चन आपको वहाँ से मिलेंगे, ठीक है। 2022 के शिफ्ट वन की बात करते हैं, आर्टिकल के तीन क्वेश्चन थे, प्रीपोजिशन के दो थे, ईडियम्स का एक था। आप देख सकते हैं, देखिए ईडियम्स के क्वेश्चन सब में पूछा गया है। ईडियम्स यहाँ पर एक, 2022 की शिफ्ट तीन में दो क्वेश्चन, 2023 की शिफ्ट वन में दो क्वेश्चन, 2023 की शिफ्ट टू में भी दो क्वेश्चन, ठीक है। पूरा ए टू जेड इसका लिस्ट है ईडियम्स एंड फ्रेजेस का, आप ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा, Telegram Channel पर मिल जाएगा ईडियम्स एंड फ्रेजेस, आप देखिएगा वहीं से आपको क्वेश्चन मिलेंगे। पूरा ए टू जेड कलेक्शन है, वो आपको पूरा लर्न करना होगा, वहाँ से हंड्रेड परसेंट आपको एक दो क्वेश्चन ज़रूर मिलेंगे, ठीक है। इसके बाद देखिए एक और इंपॉर्टेंट है, वो है वन वर्ड सब्सटीट्यूशन। यहाँ पर देखिए आप दो क्वेश्चन आए थे शिफ्ट वन में, तीन क्वेश्चन आए शिफ्ट टू में, और फिर तीन क्वेश्चन आए शिफ्ट तीन में। 2022 की बात कर रहे हैं, 2023 की शिफ्ट टू में भी इसके दो क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है, वन वर्ड सब्सटीट्यूशन। और एंटोनिम सिनोनिम्स आप देखिए ऑलमोस्ट हर शिफ्ट में पूछा गया है। 2022 के शिफ्ट वन में दो सिनोनिम्स के क्वेश्चन, एक एंटोनिम्स। 2022 के शिफ्ट टू में दो सिनोनिम्स के क्वेश्चन, दो एंटोनिम्स के। यहाँ पर देखिए दो सिनोनिम्स, एक एंटोनिम्स, यहाँ पर भी दो सिनोनिम्स। इसके बाद देखिए शिफ्ट टू में सिनोनिम्स के दो, एंटोनिम्स के दो। तो एक चीज़ आपको समझ में आ गई कि हमें ये भी पढ़ना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सिनोनिम्स और एंटोनिम्स, ठीक है। Idioms and phrases, one word substitution, इसका पीडीएफ Telegram Channel पर अवेलेबल है, डाउनलोड कर लीजिए, पूरा पढ़ लीजिए। आप मान के चलिए छः सात क्वेश्चन आपको इन्हीं तीन टॉपिक से मिल जाएंगे। कौन कौन से टॉपिक्स हैं फिर बता दे रहा हूँ, idioms and phrases, one word substitution, synonyms और एंटोनिम्स। यकीन मानिए कम से कम छः सात क्वेश्चन आपको इन्हीं टॉपिक से मिलेंगे। पीडीएफ दे दिया गया है, आप जा करके पीडीएफ वो डाउनलोड कर लीजिए और जितना कंटेंट आपको दिया गया है पूरा का पूरा आप अच्छे से पढ़ लीजिए, वहीं से आपको क्वेश्चन मिलेगा, ठीक है।
फिल इन द ब्लैंक्स देखिए, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, फिल इन द ब्लैंक्स और स्पॉटिंग एरर आप देखेंगे सब में पूछा जाता है। देखिए स्पॉटिंग एरर के दो क्वेश्चन यहाँ पर भी, तीन क्वेश्चन यहाँ पर भी, दो क्वेश्चन आपके यहाँ पर भी थे। और इसके अलावा देखिए शिफ्ट टू में 2023 के यहाँ पर भी पूछा गया है। अब स्पॉटिंग एरर क्या मतलब है? मतलब क्या आपको एरर फाइंड करनी होती है। सिंपल आपको एक सेंटेंस दिया जाएगा, उसमें आपको एक एरर फाइंड करनी होगी। अब ये आप एरर कैसे फाइंड करेंगे? जब तक आपको इंग्लिश ग्रामर के रूल्स नहीं पता होंगे तब तक आप एरर कैसे बता सकते हैं। ऐसा तो है नहीं कि आपको किसी ने दे दिया ये क्वेश्चन आप रट के चले जाइए, ऐसा नहीं होने वाला है। तो इसके लिए आपको जब तक रूल्स नहीं आएंगे इंग्लिश ग्रामर के, स्पेशली पार्ट्स ऑफ स्पीच आपको पूरा पढ़ना होगा, टेंस पूरा पढ़ना होगा, वर्ब, एडवर्ब, ये सब चीज़ें, एडजेक्टिव, कौन सी वर्ब कहाँ लगती है, कब उसका सेकंड फॉर्म यूज़ करते हैं, कब उसका थर्ड फॉर्म यूज़ करते हैं, जब तक आपको ये रूल्स नहीं आएंगे स्पॉटिंग एरर आप नहीं कर सकते हैं। ठीक है, स्पॉटिंग एरर के लिए आपको रूल्स सारे पढ़ने होंगे। स्पेशली मैं आपसे बार बार बोल रहा हूँ, पार्ट्स ऑफ स्पीच पूरा पढ़ लीजिए। और ऐसा नहीं है कि पार्ट्स ऑफ स्पीच पढ़ा नहीं जा सकता है। आप देखिए इंग्लिश ग्रामर हम लोगों ने क्लास ट्वेल्थ में पढ़ा हुआ है। इंग्लिश ग्रामर क्या आप अपनी क्लास ट्वेल्थ की बुक ले सकते हैं, आपको कोई स्पेसिफिक बुक नहीं मिल रही, एटीसी के लिए बुक वैसे भी नहीं मिलती, और ये सब चीज़ों के लिए कोई गाइड वगैरह लेने की ज़रूरत नहीं होती। आप क्लास ट्वेल्थ का इंग्लिश ग्रामर का बुक ले लीजिए, क्लास ट्वेल्थ का इंग्लिश ग्रामर का बुक ले लीजिए या एस पी बख्शी ले लीजिए, इसमें आपको ये सब इंग्लिश ग्रामर के रूल्स मिल जाएंगे। और सिस्टमेटिक टॉपिक वाइज पढ़ना शुरू करिए। पार्ट स्पीच में पहले कहाँ से शुरुआत होती है, नाउन, प्रोनाउन, ये सब कहाँ कैसे क्या यूज़ होता है, आर्टिकल ए एन द कब कहाँ यूज़ किया जाता है, सारे रूल्स आपको पढ़ने होंगे। वो आप पढ़ लेंगे तो देखिएगा आप स्पॉटिंग एरर में कभी आपकी मिस्टेक नहीं होगी। ठीक है, इसके बाद आता है आपका टेंस। तीन क्वेश्चन यहाँ पर थे, रीअरेंजमेंट के दो क्वेश्चन थे। ये हमारा 2022 का शिफ्ट वन का एनालिसिस था। शिफ्ट टू में आर्टिकल के दो क्वेश्चन थे, पैराजम्बल के तीन थे, ईडियम्स का एक था, वन वर्ड सब्सटीट्यूशन के तीन थे, एडजेक्टिव का एक था, स्पॉटिंग एरर के तीन क्वेश्चन थे, टेंस का एक था, प्रोवर्ब का एक था, इसके साथ साथ फिल इन द ब्लैंक्स था। Fill in the blanks almost सब में पूछा गया है। फिल इन द ब्लैंक्स भी अब हम आपको बोल रहे हैं, अब आपको कैसे आप कर पाएंगे, जब तक आपको रूल्स नहीं पता होंगे आप फिल इन द ब्लैंक्स नहीं कर पाएंगे। ठीक है, स्पेलिंग एरर भी कभी-कभी पूछ लेता है, मिस स्पेल्ड वर्ड दे देता है वो भी पूछ लेता है। फिल इन द ब्लैंक्स कभी-कभी एक ही फिलर आएगा, कभी-कभी डबल फिलर भी आ जाते हैं। ठीक है, मतलब कि दो ब्लैंक आपको दिए होंगे और आपको ऑप्शन दिए होंगे, वो आप, आपको ऑप्शन जो करेक्ट होगा वो आपको वहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। ठीक है, तो फिल इन द ब्लैंक्स भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आप बात करते हैं 2022 शिफ्ट तीन की। प्रोपोजिशन के दो क्वेश्चन, पैराजम्बल के दो, ईडियम्स के दो, वन वर्ड सब्सटीट्यूशन के तीन, कंजंक्शन का एक, स्पॉटिंग एरर दो, टेंस के दो, एडवर्ब के दो। अब ये जब तक आप पार्ट्स ऑफ स्पीच पढ़ेंगे ही नहीं तो ये आप एडवर्ब, कंजंक्शन, प्रीपोजिशन, आर्टिकल कहाँ से कर पाएंगे, नहीं कर पाएंगे। इसलिए बोल रहा हूँ सबसे बेसिक चीज़ है पार्ट्स ऑफ स्पीच। इंग्लिश की शुरुआत ही वहीं से होती। पार्ट्स ऑफ स्पीच और टेंस ये आपने अच्छे से पढ़ लिया तो आप यकीन मानिए आप जो भी इस तरह के क्वेश्चन आएंगे, फिल इन द ब्लैंक्स आएगा वो भी आप कर लेंगे, स्पॉटिंग एरर आएगा वो भी आप कर लेंगे, और पार्ट ऑफ स्पीच से रिलेटेड कुछ भी आएगा, कंजंक्शन पूछ लेगा, एडवर्ब पूछ लेगा, आपका प्रोवर्ब पूछ लेगा, प्रपोजिशन पूछ लेगा, कुछ भी पूछ लेगा तो आप वो भी कर लेंगे। ठीक है, सिनोनिम्स के यहाँ पर दो क्वेश्चन थे, एंटोनिम्स का एक और फिल इन द ब्लैंक्स का एक।
शिफ्ट वन की बात करते हैं जो 2023 की। आर्टिकल के तीन क्वेश्चन, कंजंक्शन के दो क्वेश्चन, ईडियम्स के दो, फिल इन द ब्लैंक्स के आप देखिए यहाँ पर टोटल कितने क्वेश्चन पूछे गए हैं, six questions. Fill in the blanks के छः क्वेश्चन, टेंस फिलर, ये भी फिल इन द ब्लैंक्स था लेकिन यहाँ पर टेंस पूछा गया था आपसे। तो फिर बेसिकली आप देखिए फिल इन द ब्लैंक्स के टोटल आठ क्वेश्चन, आठ क्वेश्चन अच्छा खासा वेटेज रखता है, यानी कि आठ नंबर। तो आप फिल इन द ब्लैंक्स कैसे कर पाएंगे जब तक आपने पार्ट्स ऑफ स्पीच नहीं पढ़ा होगा। इसलिए आपको बोल रहा हूँ आप क्लास ट्वेल्थ की इंग्लिश ग्रामर की बुक ले लीजिए या एस पी बख्शी ले लीजिए और पार्ट्स ऑफ स्पीच से पढ़ना शुरू कर दीजिए। सब कुछ तो अवेलेबल है, आप जाइए यूट्यूब पर सर्च करिए, वीडियो डालिए, टॉपिक का नाम डालिए, आपको वीडियोस मिल जाएंगे, उसके रूल्स रेगुलेशंस जो कुछ भी उसके रूल्स हैं, आप उसके क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, किसका प्रयोग कब होता है, कहाँ पर होता है, एक अपनी कॉपी बना लीजिए, उस पर डेली का डेली आधे घंटे आपको सिर्फ इंग्लिश पढ़नी है। आज आपने जैसे सपोज उठाया पार्ट्स ऑफ स्पीच का पहला पार्ट, मान लीजिए सपोज आपने नाउन से स्टार्ट किया, नाउन पढ़िए, थर्टी मिनट्स दीजिए, अभी भी बहुत टाइम आपके पास, पचास दिन अभी भी हैं, चालीस पचास दिन। तो आपने नाउन उठाया, आप अपना कॉपी लीजिए, बोलिए आज चलिए सिर्फ आज थर्टी मिनट्स देंगे इंग्लिश को, नाउन के जितने रूल्स हैं सारे आप अपने कॉपी पे लिख लीजिए। नेक्स्ट डे उसी को कंटिन्यू करिए, दो दिन तीन दिन चार दिन में आपका नाउन कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद प्रोनाउन, आधे आधे घंटे देना है, आप सीरियसली पढ़ेंगे तो इंग्लिश इतनी डिफिकल्ट नहीं लगेगी, ठीक है। प्रीपोजिशन के देखिए यहाँ पर दो क्वेश्चन थे, प्रोवर्ब का एक था और सिनोनिम्स के दो क्वेश्चन थे। शिफ्ट टू की बात करें, आर्टिकल के आपके दो क्वेश्चन पूछे गए हैं, कंजंक्शन का एक क्वेश्चन है, ईडियम्स के दो हैं, वन वर्ड सब्सटीट्यूशन के भी यहाँ पर दो क्वेश्चन है। मैंने बताया है कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ईडियम्स, वन वर्ड सब्सटीट्यूशन और सिनोनिम्स एंटोनिम्स। टेंस के यहाँ पर दो क्वेश्चन पूछे गए थे, प्रीपोजिशन के दो हैं, प्रोवर्ब का एक है, स्पॉटिंग एरर के दो हैं, सिनोनिम्स दो, एंटोनिम्स दो और रीअरेंजमेंट के दो क्वेश्चन, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा जो मैंने आपको चीज़ें बताई हैं, क्या-क्या चीज़ें हैं। सबसे पहले आपको क्या पढ़ना है, parts of speech, parts of speech. देखिए वोकैब वगैरह पढ़ने का भी इतना टाइम नहीं होता, इतने सारे वर्ड्स हैं आप कितने लर्न करेंगे। पार्ट्स ऑफ स्पीच पढ़िए, टेंस पढ़िए, ठीक है। जितने भी रूल्स हैं सब लिखिए और सब बाकायदा उसको डेली के डेली रिवाइज करते चलिए। इसके बाद आपको क्या पढ़ना है, इसके बाद आपको पढ़ना है one word substitution. One word substitution के बाद आपको क्या पढ़ना है, इसके बाद आपको पढ़ना है idioms oblique phrases, idioms oblique phrases. और इसके बाद आपको क्या पढ़ना है, इसके बाद आपको पढ़ना है सिनोनिम्स और इसके बाद आपको पढ़ना है एंटोनिम्स। आप देखिएगा जो इंग्लिश से आप लोगों को डर लगता है, घबराते हैं, आप इतना पढ़ के चले जाइए, काम हो जाएगा। पार्ट्स ऑफ स्पीच में ही सब कुछ कवर हो जाता है और ये टेंस में, ये दो टॉपिक ऐसे हैं इनमें सब कुछ कवर हो जाता है। बाकी फिर ये तो आपको लर्न करना ही है, क्योंकि यहाँ से आप यकीन मानिए छः से सात क्वेश्चन आपको मिलेंगे। तो ये अगर आप वो नहीं कर पा रहे हैं, आपको डिफिकल्ट लग रहा है, आपको टाइम नहीं है या आपको पढ़ने का मन नहीं है, तो आप वो छोड़ दीजिए, ये आपकी चॉइस है, मैं आपको सजेस्ट नहीं करूँगा, ठीक है। बाकी ये जो चार हैं ये तो एटलीस्ट आप पढ़ के चले जाइए, तो छः सात नंबर आप ले आएंगे अगर आपकी इच्छा इतने ही नंबर लाने की है तो। बाकी मैं सजेस्ट करूँगा आप पूरा पढ़िए जो भी बताया है। अभी से आज से अपनी एक कॉपी बना लीजिए, कॉपी मेंटेन करिए, डेली के डेली उसमें सिर्फ थर्टी मिनट्स देना है। आप रूल्स लिखते जाइए, नाउन के क्या होते हैं, प्रोनाउन के क्या होते हैं, और उससे रिलेटेड क्वेश्चंस करते जाइए। आप देखेंगे एक महीने के बाद आपकी इंग्लिश कवर हो जाएगी, बहुत कॉन्फिडेंस आएगा, उसके बाद फिर आपको डर नहीं लगेगा इंग्लिश में। सो आई होप आपकी सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। जो जो इंपॉर्टेंट था मैंने आपको बता दिया। सारे सब्जेक्ट्स का हमने आपको पी वाई क्यू का एनालिसिस करके Topic Wise Marks Distribution हम हमने आपको प्रोवाइड करा दिया है। कोई और जानकारी चाहते हैं बैच से रिलेटेड आप कॉल कर सकते हैं। सारा अपडेट Telegram Channel पर मिलता रहेगा। किसी तरह की जानकारी चाहते हैं तो इस वीडियो के नीचे कमेंट कर दीजिए। So thank you very much and thank you for watching.